नौसेरा ने हर युद्ध का हर चद्म का हर शड़ियंत्र का माखूल जवाब देकर कश्मीर और स्रीनगर के पहरी का काम किया आजादी के तुरुंद वाद ही दुश्मनों ने इस पर नजर घड़ा करके रखी गी थी नौसेरा पर हमला हुआ दुश्मनों ने उंचाई पर बैठकर इस पर कब्जा जमाने की कोशिश की और अभी जो मुझे पूरा बृत्त देख वीडियो समय सारी चीज़ देखना समय ने का मोका मुझा और मुझे खुशी है कि नौसेरा के जाबाजों के शौरियों के सामने स सारी साजी से धरी की धरी रह गए दोस्तों है भारतिय सेना की ताकत क्या होती है कि इसका एसास कि दुश्मन को कि शुरूआ के दिनों में ही लग गया कि मैं नमन करता हूं नोशारा के शेर ब्रिगेडियर मुहमद उस्मान नायक जद्वनाथ सींजी को जिनोंने देश की रख्षा के लिए अपना सर्वोच्च बलिदान दिया मैं पडाम करता हूं लेपिनेंट और और राने को जिनोंने भारतिय सेना की जीत का नास्ता तसस्त किया था ऐसे कितने ही वीरों ने नौशेरा की इस घरती पर गर्वी लिए अपने रख्षा से लिखी है अपने पराकंद से लिखी है अपने पुर्सार्थ से लिखी है देश के लिए जीने मरने के संगतलपों से लिखी अभी मुझे कि दिवारी के इस पवीतर त्योहार पर मुझे आज दो ऐसे महापुरुसों के आशिरवाद प्राप्त करने का सवभाग मेरा मेरे जीवन में एक प्रकार से अनमोल विरास्त है मुझे आशिरवाद मिले स्री बल्देव सी और सी बसंसी जी ये दोनों महापुरुष बाल्यकाल में माँ भारती की रक्षा के लिए खोज के साथ कंदे से कंधा मिलाकर के साधनों के अभाव के बीच भी और जब मैं आज सुन रहाता हूं को वही जजबा था वही मिला था और वर्णन ऐसे कर रहे थे जैसे आजी अभी से लडाई का मैधान चाहे है ऐसा वर्णन कर रहे थे आज अधी के बाद हुई सानिय किश्वरों ने ब्रिगेडियर महमद उस्मान के मारदर्शन से बाल सैनिक की भूमिक आनिभाई थी उन्होंने अपनी जीवन की परवां न करते हुए उतनी कमरुम्र में देश की सेना के साथ कंधे से कंधा मिलाकर के काम किया था सेना की मतद की थी नवशेरा के सौर सिल्सला तब से जो सुरूआ न कभी रुका है न कभी जुका है यही तो नवशेरा है कि सर्जीकल स्टाइक में यहां की ब्रिगेड ने जो भूमिक निभाई कि वो हर देश वाजी को गौरों से भर देता है और वो दिन तुम्हें हमेशा यहाद रखोंगा क्योंकि मैं क्यों तै कि आता सुर्यास्त के पहले कि सब लोग लोट करके आ जाने चाहिए और मैं हर पल फोन की घंटी पर टिक टिका के बड़ा हुआ था कि आखिर से आखिर मेरा जवान पहुंच गया कि और कोई भी नुक्षान किये विला कि मेरे वीर जवान लोट करके आ गए पराकरम करके आ गए शिद्धी प्राप्त करके आ गए सर्जिकल स्ट्राइक के बाद यहां आशांती भेलाने के अंगिनित कुछ सिद्ध प्रयास हुए आज भी होते हैं लेकिन हर बार आतंगवाद को मुह तोड जवाब मिलता है असत्य और अन्याय के खिलाब इस धर्ति में एक स्वाभविक प्रेरणा है माना जाता है और मैं मानता हूँ यह अपने आप में बड़ी प्रेणा है ऐसा माना जाता है कि पांडवों ने भी अज्यात वाज के दौरान अपना कुछ समय इसी खेत्र में व्यतित किया था आज आप सबके बीश आकर मैं अपने आपको यहां की उर्जा से जुड़ा हुआ मैसूस कर रहा हूँ आप